Bhagat Singh के राजनैतिक दस्तावेज के चौथे खंड में हम चर्चा कर रहे थे जेल में उनके राजनीतिक संघर्ष की, जिसमें कई किस्म के पत्रों का संकलन प्रस्तुत किया गया है। उसी कड़ी में आज जिन पत्रों के ऊपर हम चर्चा करेंगे वे बहुत छोटे तीन पत्र हैं, लेकिन वे उनके राष्ट्रीय के साथ साथ अंतर्राष्ट्रीय चिंतन को दर्शाते हैं। चलिए मेरे साथ। आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, शालिनी बोल रही हूं। जय भीम, हूल जोहार। आज के एपिसोड के पहले पत्र का शीर्षक है तीसरी इंटरनेशनल मॉस्को के अध्यक्ष को तार। 24 जनवरी 1930 को लेनिन दिवस के अवसर पर लाहौर षड्यंत्र केस के विचाराधीन कैदी अपनी गर्दनों में लाल रुमाल बांधकर अदालत में आए। वे काकोरी गीत गा रहे थे। मजिस्ट्रेट के आने पर उन्होंने समाजवादी क्रांति जिंदाबाद और साम्राज्यवाद मुर्दाबाद के नारे लगाए। फिर Bhagat Singh ने निम्नलिखित तार तीसरे इंटरनेशनल मॉस्को के अध्यक्ष के नाम प्रेषित करने के लिए मजिस्ट्रेट को दिया। अब वो तार क्या था, उसके अंदर का कंटेंट क्या था, वो मैं पढ़ रही हूं। लेनिन दिवस के अवसर पर हम सोवियत रूस में हो रहे महान अनुभव और साथ ही लेनिन की सफलता को आगे बढ़ाने के लिए अपनी दिली मुबारकबाद भेजते हैं। हम अपने को विश्व क्रांतिकारी आंदोलन से जोड़ना चाहते हैं। मजदूर राज की जीत हो, सरमायादारी का नाश हो, साम्राज्यवाद मुर्दाबाद। 24 जनवरी 1930, विचाराधीन कैदी, लाहौर षड्यंत्र केस। तो उनका ये पत्र जो था वो ट्रिब्यून लाहौर 26 जनवरी 1930 में प्रकाशित किया गया था। और लेनिन क्रांति के बारे में हमने तुलसी राम जी की मणिकर्णिका में भी सविस्तार चर्चा करी थी कि आखिर वह लेनिन क्रांति क्या थी। तुलसी राम जी ने खुद कई सारे रेफरेंस उस बाबत कोट किए थे और लेनिन की लिखी हुई दो पुस्तकें जो मील का पत्थर साबित हुई उनके विचारधारा को मोड़ने के लिए का भी हमने जिक्र किया था। अब आज के एपिसोड का दूसरा पत्र है और उसका विषय है हिंदुस्तानी समिति बर्लिन के नाम तार, और वो इस प्रकार है। कृपया भारत में समाजवादी क्रांति कारी आंदोलन के झंडा बरदारों में से एक कॉमरेड कृष्ण वर्मा के देहांत पर हमारा हार्दिक शोक अपने साथियों तक पहुंचाएं। उनका जीवन भारतीय मुक्ति के लंबे संघर्ष के आदर्श में एक राष्ट्रीय संपत्ति है जो आजादी की लड़ाई के कार्यकर्ताओं को हमेशा प्रेरणा देता रहेगा। 5 अप्रैल 1930, विचाराधीन कैदी, लाहौर षड्यंत्र केस। और ये पत्र भी ट्रिब्यून लाहौर 8 अप्रैल 1930 में प्रकाशित किया गया था।
तो इन पत्रों को देखकर पता चलता है कि उनके मतलब राजनीतिक चिंतन, चाहे वे राष्ट्रीय हो या अंतर्राष्ट्रीय हो, की तरफ रुझान कितना ज्यादा था। और तीसरा पत्र है जो मैं ले रही हूं, वे है, उसका विषय है काकोरी केस के कैदियों के नाम तार, विद इन ब्रैकेट नीचे लिखा हुआ है द्वारा स्पेशल मजिस्ट्रेट लाहौर, जो कुछ इस तरह का लिखा हुआ है, दिख रहा है आपको। कृपया निम्न तार तुरंत काकोरी कैदियों को भेज दें जो बरेली जेल में भूख हड़ताल पर हैं और जिनके बारे में कहा जाता है कि वे गंभीर हालत में हैं, आपके Bhagat Singh और बी के दत्त। और वे तार क्या था, उसका कंटेंट क्या था, वो मैं अब पढ़ रही हूं, और वे किन के नाम संबोधित था वे भी इसमें शामिल है। तार गुप्त, बख्शी, सिन्हा, मुकंदीलाल, काकोरी कैदी, सेंट्रल जेल बरेली। आपकी नाजुक हालत के बारे में जानकर बहुत दुख है। हमारा पहला तार आप तक नहीं पहुंचा। हम आपसे हार्दिक निवेदन करते हैं कि सरकार की ओर से बंदियों के वर्गीकरण के अंतिम नोटिस को ध्यान में रखते हुए आप अपना संघर्ष त्याग दें। जहां तक नए नियमों के लागू होने का प्रश्न है, हमें एक साथ इंतजार करना चाहिए। Bhagat Singh और दत्त। तो इन तीन पत्रों को पढ़कर उनके चिंतन के बारे में हम जान सकते हैं कि कितना गहन चिंतन मनन वे किया करते थे। सिर्फ राष्ट्रीय मुद्दों को ही लेकर नहीं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों के लिए भी वे बेहद सजग दृष्टि रखते थे। और उसके साथ ही साथ, जैसा कि मैंने पिछले एपिसोड में चर्चा करी थी कि जेल में रहते हुए भी दूसरे आंदोलन, दूसरे जेलों में हो रहे आंदोलन को वे लीड कर रहे थे, इससे पता चलता है। क्योंकि पिछले एपिसोड में हमने सविस्तार इसके ऊपर चर्चा करी थी, जब Bhagat Singh जो हैं सरकार को चेतावनी दे रहे हैं कि यदि स्थगित की गई भूख हड़ताल का कोई वाजिब नतीजा नहीं निकाल सकती सरकार, तो उन्हें भूख हड़ताल दोबारा जारी रखनी पड़ेगी। और साथ ही वे इसकी भी चर्चा करते हैं कि आम जनता को इससे अवगत कराया जाए कि भूख हड़ताल खत्म नहीं हुई थी, वह सिर्फ स्थगित हुई थी। और सरकार की मंशा भी वे उसमें जाहिर करते हैं कि सरकार की मंशा सिर्फ इतनी थी कि जो एक मिसकम्युनिकेशन क्रिएट करके जो बाहर जेल के बाहर हो रहे जन आंदोलन को वो दबा सके। उसको भी सविस्तार Bhagat Singh पिछले एपिसोड में जो पत्र था उसमें कोट करते हैं। तो पिछला एपिसोड यदि आपका मिस हो गया हो तो आप इन सभी बातों को जो मैंने अभी आपको बताई हैं वो पिछले पत्र में संकलित हैं, उसे आप जाकर एपिसोड को सुन सकते हैं। तो आज का ये एपिसोड यहीं विराम देंगे। सिर्फ ये छोटे-छोटे तीन पत्र ही इसमें शामिल हैं जो तार के फॉर्म में हैं, तो उन्हें आप पहले आत्मसात करिए, फिर हम अगले एपिसोड की तरफ जल्द ही बढ़ेंगे और आपसे भेंट भी होगी हमारी। धन्यवाद।